हेलो एवरीवन कैसे हो आप सब लोग आप सब लोग अच्छे ही होंगे तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि मेरे पास कौन से कौन से टाइपस के बैं है तो आपको भी आइडिया हो जाएंगी कि मतलब कौन से आउट्पिट पर कौन से बैं अच्छी लगेगी और अगर आप रावलिंग करे हो तो आपको कौनसी बैक करी करनी चाहिए क्या आपको हिल्प मिलेगी उससे उस टाइप के बैक से तो एसे टाइप की चार बैक है मेरे पास तो आपको बहुत ज्यादा वीडियो हेल्फुल होने वाला है तो चैनल पे नए हो तो प्ल बहुत ज्यादा अच्छा लगता है इसका लेदर देखो ना बहुत ज्यादा सौफ्ट है अराउंड वन एड हाफ यह से इस बैकों में यूज कर रही हूं लेकिन कुछ भी नहीं हुआ है और इसका लॉक भी बहुत ज्यादा अट्रेक्टिव लगता है मुझे और इसको एक आउट्फिट के साथ अच्छे से जाएगा यह बैग और इन में आप अपने कार्ड्स मतलब कार्ड्स और लिप्स्टिक और कॉम्पैक्ट जो भी छोटा मुटा सामान है और रख सकते हो अगर मार्केट में और जाना है अंदर से दिखा देती हूं एक बार आपको मैं आपको दिख रहा है या नहीं I don't know बट कुछ इस तरीके का है और अंदर से भी कपड़ा अगर आपको ज्यादा अच्छा कॉलिटी का है और आपको मैं बता दू कि इस वाले बैक को ना मैंने ग्रेट मॉल से लिया था यहां पे ही USA में तो यह है फॉर्स बैग मेरा अभी म आपको दिखा देती हू बहूत ही अच्छा है ओभी बैक तो यह कुछ इस तरीके का है हाप देख सकते हो यह बंतलब अगर किसी पार्टी में वगरा जा रहे हो तो ये वाले बैग बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं और इन में सामान भी बहुत ज़्यादा अच्छा बेट जाता है अगर मतलब बहुत ज़्यादा टाइम तक पार्टी में रहेना है आपको तो बहुत सारा सामान बेट जाता है इसमें ना दो सेक्षन है आप देख सकते हो इस बैग में दो सेक्षन है कुछ इस तरीके से और यहां पे भी एक है तो यह बैग बहुत ही ज़्यादा अच्छा है अगर आप पार्टी वगेरा में इसको क्यारी करना चाहते हो तो यह से वाली बैग आपके पास होनी चाहिए इस वाले बैग को भी मैंन में मॉल से ही लिया था शायद तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का है बैग यह मुझे तो बहुत अच्छा लगता है यह वाला है सेकेंड बैग मेरे पास अभी मेरी थर्ड बैग दिखा देती हूं आपको जो जो थर्ड बैग में आपको दिखा रही हूँ ना यह बै बैग में बहुत सारा बच्चों का सामान भी है आराम से बैठ जाता है कुछ इस तरीके की है आप देख सकते हो यह है मेरी थर्ड बैग तो ऐसी वाली बैग आपके पास जरूर होना चाहिए अगर आपके छोटे बच्चे है क्यूंकि आप देख सकते हो यह सैक टाइप है तो आपको अगर ट्रहलिंग वगेरा कर रहे हो आप कहीं गूमने जा रहे हो तो आराम से इस बैग को पीछे लगा कि आपका इसेंशल सामान इसमें बैठ जाएगा और कभी भी आपका बच्चा रोता है तो आप इसमें बॉटल रख सकते हो मिलकी इसमें वाटर बॉटल र खाने की चीजे और बच्चों के कपड़े वगरा एक डूड रेस भी इसमें बैठ जाएंगे तो ऐसी वाली बैग तो जरूर होना चाहिए अगर आपके घर में छोटे बच्चे है तो तो यह है मेरी थर्ड बैग जो कि मुझे बहुत अच्छी लगती है और इस बैग को भ मतलब इसको यूज नहीं किया है लेकिन इसका जो मतलब क्या बोलते हो आप लुक है ना आप देख सकते हो कितना ज्यादा अच्छा लुक है ना बहुत ही ज्यादा अच्छा किया इस लुक ने मुझे मतलब डिफरेंट है नॉर्मल बैग की जैसे नहीं है और कलर भी देख आप देख सकते हो टैग भी वेसे का वेसा ही है तो यह भी बैग बहुत अच्छी है एसी वाली बैग मतलब पार्टी में ही अच्छी लगेगी और वेडिंग्स में भी अच्छी लगेगी अगर आप वेसी वाली सारी वगरा पहन रहे हो तो स्टाइलिश लुक पे यह अच्छी है एभी बैग मुझे बहुत अच्छी लगि तो आप बताना मुझे इन चार वाल बैग मैंसे आको कौन सी अच्छी लगी पास दिखाते हों कुछ इस तरीकिक है देख लो आप कुछ इस तरीकी के बैग है यह बहुत ही ज़्यादा सुन्दर है यह भी बैग तो यह चार बैग है तो आप बताना मुझे इन में से कुछ सी आपको अच्छी लगी और आप कमेंट सेक्शन में यह भी बता दिया करूं कि आपको किस टाइप का वीडियो बनान तो आइओप कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक चानल को सब्सक्राइब और जाज़ा से तदादा शेयर कर देना तो आज की वीडियो के लिए इतना ही मिलते है निक्स्ट वीडियो में तिल देन बबाई टेक्यार